पातियां हो चुका है जो कि भीड़ भार बहुत जादा थी ओवर क्राउड हो जाने की वैसे कुछ मुश्किले आई लेकिन दीरे दीरे सब कुछ खैरियत से हो गया इन तीन तस्वीरों में पुर्वांचल के माफिया मुखतार अंसारी की पूरी कहानी सिम्टी हुई है ये वही मुखतार अंसारी था जो 400 गाड़ियों के गाफिले पर चलता था लेकिन आज गाजिपूर में चार कंधों पर माफिया का खौव, रुत्वा और धबंगई कब्र में दफन हो गई ये वही मुखतार अंसारी था जिसके इशारे पर BJP विधाय क्रिश्ना नंद राय को तिन दहाड़े 400 से ज्यादा गोलिया मारी गई थी जिसके चलते मुखतार साल 2005 में मरते दम तक जेल में कैद रहा था कि वही मुखतार अंसारी था जिसकी मूचों का ताव देखकर शासन और प्रशासन में मौजूद अधिकारियों के पसीने छूप जाते थे लेकिन बीजेपी सरकार के आने के बाद मुखतार के माफिया राज का ऐसा अंध चुरू हुआ देखते ही देखते मुखतार अंसारी उसके परिवार और उसके करीबियों की 650 करोड से ज्यादा संपत्यां तबाह कर दे गई इन त्याइन तजवीरों में माफिया मुखतार के 60 मुखनों का ऐसा माफिया नामा है जो साबित करता है कि पूर्वान्चल से माफिया राज खत्म हो चुका है जिसका नाम सुनकर बड़े बड़े लोगों को हार्ट अटेक हा जाता था वो माफिया मुखतार अंसारी हार्ट अटेक से मर गया जिस गाजिपुर में माफिया मुखतार की दूती बोलती थी उसी घाजीपुर में मुक्तार के जनाजे में उसकी पत्नी उसका बड़ा बेटा अब बास अंसारी शामिल तक नहीं हो पाए जनाजे में हुदंड मचाने वाले समझ ही नहीं पा रहे हैं कि यूपी बदल चुका है माफिया खत्म हो चुका है फात्या हो चुका है तो कि भीड़ भार बहुत जादा थी ओवर क्राउड हो जाने की वैसे कुछ मुश्किले आई लेकिन धीरे धीरे सब कुछ खैरियत से हो गया जो समर्थक आये थे उनको क्या पिल करेंगे कुछ नहीं वो सब मट्टी आज दे लें कल दे लें जब चाहे आके फात्या पढ़ने मजार पे मट्टी दालने और फात्या पढ़ने से कौन सी रोख है लेकिन एक बार एक साथ जाके हुलडबादी ये मुनासिब नहीं 45 साल के आपराधी के दिहास वाले यूपी के कोख्यात माफिया मुकतार अंसारी का आंत तब ही शुरू हो गया था जब उसने 2005 में मौव, हिंसा और जेल में रहकर वीजेवी विधायक कृष्णा नंद राय के हत्या पहरवादी थी लगभग 61 साल का बाहुबली माफिया अंसारी मर चुका है मुकतार के अंत के साथ ही उसके गुनाहों की लंबी चौड़ी केसों की लिस्ट में एक ऐसा केस भी है जो हकीकत में मुकतार के अंत की सबसे बड़ी वज़ा माना जा रहा है मुकतार से जोड़ा ये केस था बीजे वी विधायक क्रिश्नानंद राय का हध्याकान साल 2005, एक के 47 और 400 राउंड फाइरिंग लगाता, 26 साल तक पूर्वान्चल में गदर मचाने वाले मुकतार अंसारी पर वैसे तो 61 से ज्यादा आपराधिक मामले थे लेकिन साल 2005 में जिस तरह से बीजे पी विधायक क्रिश्नानंद राय के हध्या होई उसने पूरे उत्तर प्रदेश को हिला कर रख दिया था क्रिश्नानंद राय के हध्या इतने खौफनाग तरीके से होई कि उसके बाद से लोग माफिया मुकतार के नाम से ही कापने लगे थे हम आपको बताते हैं कि साल 2005 में बीजे पी विधायक क्रिश्नानंद राय हध्याकान को अंजाम कैसे दिया किया क्रिश्नानंद राय हध्याकान को जिस वक्त अंजाम दिया किया उस वक्त माफिया मुकतार जेल में बन था लेकिन इस सत्याकान का मास्पर्माई मुखतार को माना किया मुखतार के जेल जाने के बाद क्रिश्नानंद अपने ओपर हमले को लेकर लापरवा हो गए थे 29 नवंबर 2005 घाजीपुर के करीमु तीन इलाके के सेनाडी गाओं में एक क्रिकट मैच के उधगाटन करने के लिए क्रिश्नानंद राय निकले शाम चार बजे के आसपास जैसे वो अपने गाओं बोडर लोट रहे थे तो बसनिया चटी पर उने खेर लिया गया और एक के 47 से अंधा धोन फारिंगी गए करीब 400 गोलिया चलाई गए क्रिश्नानंद राय समेट 6 लोग के समले में मौके पर ही मारे गए क्रिश्नानंद राय के शरीर से सरसथ गोलिया निकाली गए भले ही साल 1980 में मुक्तार ने क्राइम की दुनिया में कदम रखा लेकिन 1990 से लेकर 2005 तक पुरुवांचल वासियों ने मुक्तार अंसारी के उस काफिले को भी देखा है जिसमें उसके गुरगे खुलेयाम हतिया लहराते हुए जाते थे किसी की हिमाकत नहीं होती थी कि मुक्तार अंसारी के काफिलों को रोख दे आज पुरुवांचल वासियों ने मुक्तार अंसारी को चार कंदों पर अंतिम यात्रा करते हुए देखा जिसके बाद पुरुवांचल के कई घरों में खुसी की लहर दोड़ गई क्रिश्चनानंद राय के हत्या सामान में हत्या नहीं थी कहा जाता है कि हमलावरों में से एक हनुमान पांडे ने क्रिश्चनानंद राय की चुटिया काटली थी बात में उसी दोरान का एक आडियो सामने आया जिसमें मुक्तार जेल से ही एक माफिया से बात कर रहा है और बता रहा है कि चुटिया काट ले हैं News 18 एस ओडियो की पुश्टी नहीं करता लेकिन इस ओडियो से पता चलता है कि माफिया मुक्तार क्रिश्चनानंद राय के हत्या के बाद कितना खुश था इस ओडियो में मुक्तार और अभै सिंग के बीच बात चीत हो रही है ऐसा दावा किया गया है 29 नवंबर 2005 को बीजेपी विराय क्रिश्चनानंद राय हत्याकान में मुक्तार अंसारी और अफजाल अंसारी को आरोपी बना गया था 2005 में ततकालिम विदायक कृश्चनान राय की हत्या हुई इस हत्या का मास्टर माइन मुक्तार अंसारी को बताया गया इसके बाद से ही मुक्तार अंसारी लगातार अपनी अंतिम सांस लेने तक जेल में ही बनता जेल से वो बाहर नहीं निकल पाया 2017 में जब योगी आदितनात के हाथ में सुबे की कमान आई उसके बाद योगी सरकार ने माफियाओं के खिलाफ एक्षन सुरू किया और इस एक्षन के तहत ही मुक्तार अंसारी पे जो 66 मुकदमे दर्शने उनमें से 8 मामलों में मुक्तार अंसारी को सजा हुई और बाकी मामले अभी भी कूट में पेंडिंग है इस सत्याकान से पूरा पूर्वान चल दहल उठा था और यही वार्दात मुक्तार अंसारी के लिए काल बन गए और अंजाम यह हुआ कि वो कभी भी जेल से बाहर नहीं आ सका नहीं सार के लंबे इंतजार के बाद गाजपरिवार में खुशी का महौल है खेद्या गती रुकने से मुक्तार अंसारी की मित्यू हो गई भवान ने खुली का उपार हम लोगों को दिया है रात से ही लोगों की बधाईयों का ताता लगा हुआ है क्रिश्टन अंद राय की हत्या के 19 साल बाद लगभग 61 साल का माफिया मुक्तार अंसारी मर चुका है बांदा में हार्ट अटेक के बाद हुई मौद पर भले लाग सवाल उठें लेकिन जो लोग माफिया मुक्तार के कोहराम का शिकार हुए थे उनके लिए मुक्तार की मौद खोली और दीपावली बन कर आई है मुक्तार अंसारी की मौद के खबर मिलने के बाद क्रिष्णानंद राय की पत्नी ने बाबा विश्वनात के दर्शन किये और कहा कि आज उनके लिए हूली का तिवहार है रिष्णानंद राय की हर्थ्या के बाद मौक्तार अंसारी जरायम की दुनिया का बेताज बादशा बन चुका था 26 साल तक मौक्तार अंसारी ने पूर्वान्चल में जम कर गदर मचा है पांच बार विधायक बना पैसट से जादा आपराधिक मामरे दर्श हुए जेल के अंदर रहते हुए भी जम कर पैसा कमाया और रुपबा बढ़ाया लेकिन आखिर में मौक्तार अंसारी का भी वही अंजाम हुआ जो एक माफिया का होता है पुर्वांचल की राजनीती में मौक्तार अंसारी का कद कितना बढ़ा था आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि मौक्तार अंसारी जिसे चाहता था वही चुनाओ जीतता था और जिसे वो ना चाहता था वो चुनाओ हार जाता था लेकिन 2017 में योगी आदेतनाथ जैसे ही मुख मंतरी बने उत्तर प्रदेश के उसके बाद पुर्वांचल की राजनीती में मुक्तार अंसारी का कद लगातार गिरता रहा पंजाब की जेल में जहां मुक्तार अंसारी विलचेयर पर घुमा करता था उत्तरप्रदेश में जैसे ही मुक्तार अंसारी आया वो अपने पैरो पर खड़ा हो गया क्योंकि मुक्तार अंसारी को भी मालूम चल गया था कि अब उसका दुर दिन आने वाला है मुक्तार के अंत की कथा 2005 में ही लिखते गई थी माफिया मोकतार ने ऐसी गलती कर दी थी जो उस पर 19 साल तक भारी पड़ी क्रिश्चनानंद राय के हत्या के आरोपी बने मोकतार अंसारी ने सत्याकान को अंजाम क्यों दिया था इसके पीछे भी आरोप पत्र में एक बड़ा कारण बताया क्या है दरसल मोहमदाबाद सीट से लगातार अफजाल अंसारी चुनाओं जीत दे आ रहे थे और इस बार उन्हें क्रिश्चनानंद राय ने चुनाओं शिकस्त दी थी और हार का ये सत्मा मोकतार और अफजाल अंसारी बरदाश नहीं कर पा रहे थे आरोप है कि इसी को लेकर मोकतार अंसारी के इशारे बर प्रिश्चनानंद राय के हत्या करती गई मोकतार का जनाज़ा पुर्वांचल में माफिया राज के अंध की तस्वीरे दिखा रहा है ये कहना जरा भी घलत नहीं होगा जिस माफिया राज से जनता खौफ खाती थी वही माफिया राज अब यूपी सरकार से खौफ खा रहा है साल 1990 से लेकर साल 2010 तक जिस मुकतार अंसारी का पुर्वांचल के राजनिती में सिक्का चलता था आज उसी मुक्तार अंसारी के अंतिम यातर में उसकी पतनी आपसा अंसारी सामिल नहीं हो पाया यहां तक कि उसका बेटा अबास अंसारी भी शामिल नहीं हो पाया क्योंकि वो कासगन जेल में बंद है हाई कोट से लेकर सुप्रीम कोट का दरवाजा खट-कटाया लेकिन अब्बास अंसारी को इजाजत नहीं मिली कि वो अपने पिता के अंतिम यात्र में शामिल हो पाया मुक्तार अंसारी के खिलाफ क्रिश्णा नंद राय के हत्या, कोईला व्यापारी नंद की शोर भूंटा के अपरण और हत्याकान में एक हजार एक्ट्यावन बटे दो हजार साथ नंबर का मुकदमा लिखा गया था घाजी पूर की MP MLA कोट में इस मामले में मुक्तार अंसारी को 10 साल की सजा सुनाई थी और 5 लाख रोपे का जुर्माना भी लगाया था मुक्तार अंसारी कानून के ऐसे चक्रवियों में फसा कि यूपी से लेकर पंजाब तक उसमें जील बट ली और कई पैत्रे आजमा है लेकिन तमाम पैत्रों के बावजूद उसे सलाखों की कैद से आजादी नहीं मिल सकी और आखिर में उसकी मौत हो गए और खाजी पूर से पूरे यूपी में गदर मचाने वाला माफिया कब्र में दफन हो गया कर दो कर दो काली पूरे यूपी मौत हो गपका बबादी नहीं मेंगा ऑाज सकी बाचे है